डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हमें अध्याय नंबर चौदह, जिसका नाम है पादपों एवं जंतुओं के आर्थिक महत्व, यानी कि पौधे और जंतु हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी हैं, हमें इनसे क्या-क्या आर्थिक लाभ हैं। ठीक है, ये हमारे खाने पीने में या दैनिक जीवन में किस प्रकार से हमारे लिए उपयोगी हैं उसके बारे में। एक खास बात जो इस पाठ की है वो ये है कि इस पाठ में पौधों के और जंतुओं के कुछ वैज्ञानिक नाम हैं, वो हमें जरूर याद करने हैं। और ये पाठ है संशोधित पाठ्यक्रम के अनुसार छह नंबर का पाठ है, यानी कि इस पाठ में से छह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाने हैं। ठीक है, अब देखिए अपन शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कुछ इसके के पादपों के आर्थिक महत्व क्या क्या है, जो कि पहले हेडिंग यहाँ इस पे है। तो पादपों के आर्थिक महत्व में लिखा है कि मानव जीवन, मानव जीवन यापन के लिए, यानी मनुष्य अपने जिंदगी को जीने के लिए, जीवन यापन का मतलब क्या है, जीवन को जीना, ठीक है, के लिए कुछ आधारभूत आवश्यकताएं हैं। देखो यहीं से एक क्वेश्चन बन जाता है कि मनुष्य को जीवन यापन के लिए कौन कौन सी आधारभूत आवश्यकताएं होती हैं, या मनुष्य के लिए किन्हीं आधारभूत तत्वों के नाम लिखिए। तो मनुष्य को आधारभूत यानी कि आधार का मतलब बेसिक, ये चीजें तो जरूरी है, चाहिए। ठीक है, कौन कौन सी है, भोजन, वस्त्र और मकान। तो ये तीन नाम आपको लिखने हैं कि मनुष्य की आधारभूत आवश्यकताएं कौन कौन सी होती हैं, भोजन, वस्त्र और मकान। देखो इसको याद करने का एक मैं तरीका बता दूं। एक हिंदी में रोटी कपड़ा और मकान नाम की एक मूवी आई थी, एक फिल्म आई थी, पिक्चर फिल्म, उसका नाम था रोटी कपड़ा और मकान। ठीक है, तो रोटी कपड़ा मकान से आप याद रख सकते हो। रोटी यानी कि भोजन, कपड़ा यानी कि वस्त्र और मकान रहने के लिए अपन को जरूरी है। भोजन भी हमें जरूरी है, वस्त्र भी आवश्यकता है और मकान की भी आवश्यकता है मनुष्य के जीवन यापन करने के लिए। तो एक क्वेश्चन तो यहीं से बन जाता है। और आदि से संबंधित सभी समान पौधों से प्राप्त होते हैं, यानी कि भोजन भी हमें पौधों से प्राप्त होता है, कपड़े भी हमारे पौधों से, जैसे कपास के जो रेशे हैं उससे कॉटन के कपड़े बनते हैं। ठीक है, और मकान के अंदर भी अपने दरवाजे खिड़कियां वगैरह है वो पेड़ पौधों की जो है वो लगाते हैं। तो ये सारी ही अपने पौधों से प्राप्त होने वाली चीजें हैं। और अनाज, जैसे भोजन में अपन क्या क्या करते हैं, अनाज है, दाल है, तेल, चीनी, चीनी जो कि अपने गन्ने से प्राप्त होती है या चुकंदर से प्राप्त होती है। ठीक है, तेल भी पौधों से प्राप्त होता है। ये तो भोजन के हो गए। रेशे से वस्त्र बनते हैं और लकड़ी मकान बनाने में उपयोगी है। तो ये इनके बारे में बता रहा है कि रोटी कपड़ा मकान किस प्रकार से उपयोगी है। संपूर्ण जैवमंडल में सभी जीव प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से पादप पर निर्भर है। जैवमंडल का मतलब है अपनी पूरी पृथ्वी आ गई। जैवमंडल में तीन चीजें शामिल हैं, जलमंडल, स्थलमंडल और वायुमंडल। जब इन तीनों को मिला दिया जाए तो जैवमंडल बन जाता है। ठीक है, तो जितने भी जीव हैं उन सबको क्या है, वो भोजन पर भोजन के लिए पादपों पर निर्भर है। प्रत्यक्ष का मतलब जो जंतु सीधे ही भोजन को, पादपों को खाते हैं वो तो प्रत्यक्ष रूप से है, जैसे गाय है, भेड़ बकरी है, खरगोश है, वो डायरेक्ट पौधों को खाते हैं। मनुष्य भी जैसे अपने अनाज खाते हैं, ठीक है, सब्जियां खाते हैं, तो भी अपन भी प्रत्यक्ष रूप से निर्भर है। और अप्रत्यक्ष का मतलब है जैसे कुछ जंतु मांसाहारी होते हैं तो वो शाकाहारी जंतु को अपने भोजन के रूप में खाते हैं, और वो शाकाहारी जंतु वो पौधों से अपना भोजन लेता है। जैसे जो लोग मांस मछली खाने वाले होते हैं वो जीव अपना भोजन पौधों से लेते हैं। कहने का मतलब पौधे पर से, पौधों से ही शुरुआत होती है सबकी, सभी के सभी पौधों पर निर्भर है, कुछ तो डायरेक्ट रूप से और कुछ इनडायरेक्ट रूप से। डायरेक्ट का मतलब प्रत्यक्ष और इनडायरेक्ट यानी कि अप्रत्यक्ष रूप से, ठीक है। अतः मानव कल्याण की दृष्टि से पादपों का महत्व सर्वोपरि है, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण पादपों एवं उनके उत्पादों का अध्ययन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से परिभाषा बनती है, अंडरलाइन कर लीजिएगा इसको, कि आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण पादपों और उनके उत्पादों का अध्ययन, पादप और उनके उत्पाद, उत्पाद जैसे अनाज है, ठीक है, दाल है, वो पौधे के उत्पाद है, का अध्ययन आर्थिक वनस्पति विज्ञान कहलाता है, ठीक है। तो उसे अपन क्या कहते हैं, आर्थिक वनस्पति विज्ञान, इकोनॉमिक botany, ये आपको याद रखना है। आर्थिक वनस्पति विज्ञान किसे कहते हैं, तो परिभाषा बन गई। अब देखिए इस पाठ को समझने के लिए अपन पौधों की बात कर रहे हैं पहले कि आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण पादपों को निम्न वर्गों में बांटा गया है। इसमें अपने सिलेबस में तीन भागों में बांटा गया है इसको। एक तो खाद्य पादप जो भोजन के करने में काम आते हैं, जैसे अनाज है, दालें हैं, तेल है, सरसों का तेल है, मूंगफली का तेल है, मसाले हैं, पेय पदार्थ जैसे चाय कॉफी है, सब्जियां हैं, फल हैं, ये सारे खाद्य पादप हो गए। दूसरे औषधीय पादप, ऐसे पौधे जिनसे औषधियां तैयार होती हैं, दवाई बनती है, जैसे अश्वगंधा है, अफीम है, सर्पगंधा है, गुग्गल है, सफेद मूसली है, ये औषधीय पौधों के नाम हैं। और इसी प्रकार से तीसरा जो है आर्थिक महत्व के पादप वो है इमारती काष्ठ, जिससे फर्नीचर बनता है, ठीक है, टेबल कुर्सी वगैरह, लकड़ी की दरवाजे खिड़कियां बनती हैं। और रेशे संबंधित जैसे कपास है, जूट है, मूंज है, है ना, ये रेशे वाले पादप हैं। और इमारती काष्ठ में जैसे काष्ठ सागवान की लकड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है, शीशम की है, रोहिड़ा है, खेजड़ी है, और कपास जूट तो है रेशे वाले हो गए। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखो सीधा क्वेश्चन बन सकता है कि खाद्य पादप कौन कौन से हैं जिससे अपन को भोजन प्राप्त होता है, ये वाले हो गए, औषधीय पौधों के ये नाम हो गए, इमारती काष्ठ के लिए नाम हो गए। लेकिन देखो बच्चे गलती कहाँ करते हैं, जैसे अगर ऐसे प्रश्न आ जाए कि किन्हीं अनाज वाले दो पौधों के नाम लिखो, तो आप कर दोगे गेहूं चावल या मक्का बाजरा। इतना आपको उत्तर करना सफिशिएंट नहीं है। अगर आप इतना ही इसका लिख के छोड़ देते हो तो आपको कोई अंक नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि आप दसवीं क्लास का एग्जाम दे रहे हो, अनाज तो ये पांचवी छठी क्लास के जो बच्चे हैं, तीसरी चौथी क्लास के बच्चे हैं, उनका नाम होता है कि दाल चावल, ठीक है, जो भी अपने अनाज की बात कर रहे हैं तो अनाज में जैसे गेहूं है, मक्का है, बाजरा है, चावल है, तो ये तो उनके लेवल का है, आपको इनके वैज्ञानिक नाम लिखने हैं पौधों के, जैसे चावल का वैज्ञानिक नाम, ठीक है, मक्का का वैज्ञानिक नाम, बाजरे का वैज्ञानिक नाम। तो आपको ये ध्यान रखना है, आप प्रश्न पढ़ते ही खुश हो जाओगे, यार कितना सरल प्रश्न आया है कि किन्हीं दो अनाज उत्पादक पादपों के नाम लिखो, आपने लिख दिया चावल और गेहूं, कोई नंबर नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि आपको उनके वैज्ञानिक नाम या वानस्पतिक नाम जिसको कहते हैं बोटनिकल नेम, वो लिखने हैं। अब आप कहोगे सर वानस्पतिक नाम क्यों बनाए गए? देखिए जैसे अपन यहाँ पर गेहूं की बात करते हैं तो गेहूं के कई नाम हैं अलग अलग राज्यों में, कुछ जगह इसको कनक कहते हैं और गन्ने का अलग नाम मिलेगा, ठीक है। पौधों के नाम भाषा के आधार पर बदल जाते हैं, ठीक है। तो पूरे विश्व में जैसे नीम का पेड़ है तो नीम का पेड़ पूरे विश्व में कहीं चले जाओ उसका वैज्ञानिक नाम बंद कर कर दिया, चाहे आप चाइना में हो, अमेरिका हो, ठीक है, इंग्लैंड हो, कहीं पर भी हो आप, तो उसका नाम एजेटिरिक्टिका इंडिका मिलेगा। जैसे मक्का का नाम जिया मेज मिलेगा, चाहे आप अमेरिका में चले जाओ वहां उसका नाम भी वैज्ञानिक नाम क्या होगा, वैज्ञानिक नाम पूरी पृथ्वी पर एक ही नाम है, ठीक है। और वैसे अपन लोकल भाषा में उसके नाम अलग अलग हो जाते हैं, इसलिए वैज्ञानिक नाम दिए गए हैं ताकि एक रूपता हो, एक जैसे नाम हो, ठीक है। तो ऐसे ही प्रश्न आ सकता है कि औषधीय पादपों के किन्हीं चार औषधीय पादपों के नाम लिखो, तो ये अश्वगंधा, अफीम इतना लिखना सफिशिएंट नहीं है, आपको इनके वैज्ञानिक नाम लिखने हैं, ठीक है। तो अपन एक एक अब वैज्ञानिक के बारे में समझेंगे। पहले वैज्ञानिक नाम देखो, पहले बात करते हैं खाद्य संबंधित महत्व के पादप। खाद्य में कौन कौन से आ जाएंगे, दोबारा देखिएगा, अनाज आ जाएंगे, पहले अनाज के बारे में पढ़ेंगे, दाल, तेल वाले पौधे, मसाले वाले, पेय पदार्थ, चाय कॉफी हो जाएंगी, सब्जियां और फल हो जाएंगे। तो अपन पहले खाद्य पादपों की बात कर रहे हैं, तो अब पाठ में पहला पॉइंट शुरू हो रहा है कि खाद्य संबंधित महत्व के पादप कौन कौन से हैं। सजीवों से होने वाली, सजीवों में होने वाली विभिन्न जैविक क्रियाओं के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जैसे अपन खेलते कूदते दौड़ते हैं, पढ़ते लिखते, तो हमें ऊर्जा चाहिए, और ऊर्जा कहाँ से मिलेगी? भोजन से मिलेगी। यह ऊर्जा भोजन से प्राप्त होती है, ठीक है। तो ऊर्जा की बात होगी, भोजन से हमें क्या प्राप्त होता है? ऊर्जा प्राप्त होती है। क्लियर। खाद्य संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पादप इस प्रकार से है। पहले बात करेंगे अनाज की, ठीक है। जैसे यहाँ पर ऊपर अपनी हेडिंग था ना, मैं मैं ये चल रहे हैं अपने इस, ठीक है ना, इनमें तो खाद्य पादपों के अंदर खाद्य पादपों से हमें ऊर्जा मिलती है, और ऊर्जा में अपन पहले अनाज पढ़ रहे हैं। अनाज, अनाज होता है, आपको चार नाम याद करने हैं, गेहूं है, चावल है, मक्का है और बाजरा है, ठीक है। अनाज के लिए आप याद कर लीजिएगा। अब देखो अनाज के लिए भी कई बार बोर्ड परीक्षा में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो अपन देखते हैं कि खाद्य पदार्थों का यह सबसे महत्वपूर्ण समूह है। ये घास कुल ग्रेमिनी या पोएसी के सदस्य हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है कि अनाज जो है वो पादप जगत के कौन से कुल में रखे गए हैं, जैसे पौधों के अलग अलग कुल बना रखे हैं, ठीक है। तो घास कुल बोल दीजिए, यानी कि मक्का है, बाजरा है, चावल है, गेहूं है, ये घास कुल के पौधे हैं। जैसे दूब घास होती है ना, ठीक वैसे ही बांस का पेड़ है वो भी दूब घास की तरह होता है, घास कुल में आता है, ग्रेमिनी में आता है, ठीक है। परंतु बांस है वो अनाज नहीं है। कहीं आप सोचो कि ग्रेमिनी कहने का मतलब घास कुल के अंदर बहुत सारे पौधे आते हैं, दूब घास अपनी वो भी घास कुल में, और घास फूस जो उगता है अपने बारिश के दिनों में वो भी ग्रेमिनी कुल का ही सदस्य है। या पोएसी बोल दो या ग्रेमिनी बोल दो, एक ही बात है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन बनता है कि अनाज को कौन से कुल में रखा गया है, तो ग्रेमिनी या पोएसी कुल में रखा गया है, इसको घास कुल भी कहते हैं।
और मुख्य रूप से अनाज से हमें क्या प्राप्त होता है? स्टार्च। अनाज के अंदर क्या होता है मुख्य रूप से? स्टार्च, यानी कि कार्बोहाइड्रेट का एक प्रकार है स्टार्च। आप याद कर लीजिए, अनाज में कार्बोहाइड्रेट होता है, जैसे स्टार्च होता है। स्टार्च अंग्रेजी का शब्द है, हिंदी में इसको मंड कहते हैं। हिंदी में क्या कहते हैं इसको? मंड। ऊपर बिंदु लगा देनी है यहाँ पर, ठीक है। हिंदी में इसको मंड कहते हैं और इसे इंग्लिश में इसको स्टार्च कहते हैं, और ये कार्बोहाइड्रेट है, ठीक। तो अनाज में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट, जैसे स्टार्च, जो मानव शरीर में श्वसन के आधारित पदार्थ के रूप में उपयोग होता है। अपन जब सांस लेते हैं तो स्टार्च या कार्बोहाइड्रेट जो है उसका ऑक्सीकरण होता है और उससे ऊर्जा बनती है। अब अनाज हमें कौन कौन से याद करने हैं? पहले आपके सिलेबस में दे रखा है गेहूं। गेहूं का नाम क्या है? ट्रिटिकम एस्टाइवम। ट्रिटिकम, ये यहाँ पर टी आर नीचे रह लगा लो इसे, ट्रिटिकम। देखो इंग्लिश में T R I T I है ना, ट्रिटिकम एस्टाइवम नाम है। अब एग्जाम में प्रश्न आ जाए कि गेहूं का नाम लिखिए, तो गेहूं का वानस्पतिक नाम लिखना है, वैज्ञानिक नाम लिखना है ट्रिटिकम एस्टाइवम। अब ये दो शब्द हैं, ट्रिटिकम और एस्टाइवम। ट्रिटिकम इसका वंश है और एस्टाइवम इसकी जाति है, ठीक है। पहला अक्षर होता है, पहला जो शब्द होता है इसका वो इसका वंश का होता है, और दूसरा इसकी जाति का होता है, ठीक है। इसे रबी की फसल के रूप में बोया जाता है। रबी यानी कि सर्दियों में जो फसल बो जाती है वो रबी की फसल। इन दिनों अपन खेतों में अपने राजस्थान के अंदर गेहूं की खेती चल रही है, ठीक है, गेहूं बो रखा है, तो ये रबी की फसल है। सर्दियों की फसल रबी की फसल होती है। आपने छोटी क्लासों में पढ़ा है रबी की फसल, खरीफ की फसल, जायद की फसल, है ना। तो अब देखिए क्वेश्चन कैसे बनता है बोर्ड एग्जाम के लिए। क्वेश्चन ये बनता है कि रबी की फसल या अनाज के रूप में बोए जाने वाली रबी की फसल के नाम लिखो। तो आप क्या करोगे, रबी की फसल में गेहूं लिख के छोड़ दोगे। ये गलत है भैया, मैंने अभी बताया आपको, आपको उसका वैज्ञानिक नाम लिखना है ट्रिटिकम एस्टाइवम, ठीक है, तब आपको पूरे अंक मिलेंगे। और ये नाम आपके एक या दो नंबर के नाम पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, रबी की फसल गेहूं की बात चल रही है और इसके नाम है ट्रिटिकम एस्टाइवम। अब इसकी उन्नत किस्में देखो, अब आजकल किसान जो खेती करता है तो वो ये चाहता है कि ज्यादा से ज्यादा मेरे पास पैदावार हो अनाज की, तो इसलिए उसके जो मार्केट में बीज आते हैं वो उन्नत किस्म के बनाए गए हैं, हाइब्रिड यानी कि संकर बीज बनाए गए हैं, जिससे अधिक उत्पादन होता है, ज्यादा अनाज पैदा होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है बोर्ड परीक्षा में कि गेहूं के किन्हीं दो उन्नत किस्मों के नाम लिखो, तो सोनालिका, ठीक है, ये किस्म का नाम है, कल्याण सोना, सरबती सोनारा। अब देखो इसमें एक आपको मैं ट्रिक बताता हूँ याद करने की, सब में सोना नाम आया है, सोनालिका, कल्याण सोना, सरबती सोनारा, सोना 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 तीनों में है, ठीक है। तीन उन्नत किस्में दे रखी हैं, तीनों में आपको याद करने का तरीका मैंने बता दिया। गेहूं को अपन कनक भी कहते हैं। और दूसरा है चावल, चावल भी अनाज में आता है, नाम है ओराइजा सेटाइवा। क्या नाम है? ओराइजा सेटाइवा। ये नाम आपको देखो एक दिन में याद नहीं होंगे, आपको क्या करना है, इन नामों को एक रजिस्टर में या किसी पेज के ऊपर आप लिख लीजिए और अपनी दीवार के ऊपर चिपका दीजिए। जहां आप बैठ के पढ़ते हो, जहां रात को आप सोते हो, वहां आप इनके पौधों के सभी पौधों के नाम जो आपको मैं बता रहा हूं इंपॉर्टेंट, वो एक पेज में लिखो और उनको वहां चिपका दो गोंद से। जब भी आप सुबह उठते हो तो एक बार उनको पढ़ लो, रात को सोते हो उसमें भी पढ़ लो। जिस प्रकार से डॉक्टर दवाई देता है ना, एक सुबह एक शाम को, ठीक वैसे अगर आप याद करोगे तब तो आपको नाम याद रहेंगे, वरना भूल जाओगे। एक साथ परीक्षा नजदीक आएगी तो जितने नाम याद नहीं होंगे, और अगर आपने याद भी कर लिए तो क्या होगा, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। गेहूं का नाम पूछा गया है, आप चावल का लिख के आ जाओगे, चावल का पूछ रहा है आप मक्का का लिख के आओगे। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ ये पाठ जो है इसको याद करने का तरीका बता रहा हूँ। वैज्ञानिक नाम जो है वो एक कागज में लिख करके अपने दीवार पे चिपका लीजिए, जहां बैठते हो, पढ़ते हो, सोते हो, सुबह शाम उनको एक बार रीडिंग लगानी है, पांच दस दिन बाद में आपके सारे नाम याद हो जाएंगे। ठीक है, याद करने का तरीका ये है। अब देखो चावल की फसल खरीफ की फसल है, बहुत इंपॉर्टेंट, यहीं से क्वेश्चन बन जाता है कि किसी एक खरीफ की फसल का नाम लिखिए। तो चावल है, आपने चावल लिख दिया तो उत्तर गलत माना जाएगा एक प्रकार से। चावल वैसे तो सही है, लेकिन ये तीसरी चौथी क्लास का प्रश्न है, आपको नाम लिखना है ओराइजा सेटाइवा। चावल तो लिखना है, लिखना है साथ में चावल के आगे लिखना है ओराइजा सेटाइवा, ठीक है ना, वैज्ञानिक नाम या वनस्पतिक नाम। और उत्पादन की दृष्टि से भारत विश्व में प्रथम स्थान पर है, यानी कि भारत का पहला स्थान है चावल, पूरे विश्व के अंदर सबसे ज्यादा चावल अपने ही होता है। और इसकी उन्नत किस्में ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एग्जाम की दृष्टि से। बासमती चावल नाम सुना होगा आपने, स्वर्ण दाना, जया, रत्ना और सोना, ये सारे नाम जो है चावल के हैं। तो अब देखो एक बार एग्जाम में बोर्ड में उल्टा क्वेश्चन पूछा गया था कि जया, रत्ना, स्वर्ण दाना किसकी उन्नत किस्मों के नाम हैं, तो किसके हैं ये, चावल के हैं, ठीक है ना। उल्टा क्वेश्चन भी इस प्रकार से पूछा गया है। तो जो क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछे गए, किस तरीके से पूछे गए हैं और कैसे आ सकते हैं, वो भी मैं साथ साथ आपको बता रहा हूं ताकि आप अच्छे अंक हासिल कर सकें। तीसरा अनाज है मक्का, जिसका नाम है जिया मेज। जिया इसका वंश है, मेज इसकी जाति है, ठीक है, पूरा नाम जिया मेज हो गया। और इसे भी खरीफ की फसल, यानी कि देखो अपने ये भुट्टे अपन खाते हैं मक्का के दाने, तो ये अपने बरसात के सीजन में आते हैं ना, जुलाई अगस्त के अंदर आते हैं, तो इसका मतलब इसको मई जून में बोया जाता है, ठीक। तो ये खरीफ की फसल है ये भी। और इसकी उन्नत किस्में हैं विजय, शक्ति और रतन, ये याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि विजय, शक्ति और रतन किसकी उन्नत किस्में हैं, मक्का की हैं, या मक्का की किन्हीं दो उन्नत किस्मों के नाम लिखो तो आपको दो नाम को भी लिखने हैं। तो इस प्रकार से एग्जाम में प्रश्न आते हैं। और फिर अगला है बाजरा। बाजरा देखिए, बाजरा राजस्थान में खूब होता है अपने, ठीक है। कुछ जगह इसको जो बाजरे के दाने साइज जो है, इसकी बीज साइज साइज छोटी होती है, वहां उसको बाजरी भी कहते हैं। तो बाजरा या बाजरी एक ही बात है। बाजरा, बाजरा नाम है पेनिसिटम टाइफाइडिस। क्या नाम है? पेनिसिटम टाइफाइडिस। बड़ा नाम है, लेकिन बार बार लिख लिख के याद करोगे तो याद हो जाएगा। इसे भी खरीफ की फसल, यानी कि इसको अपन कब बोते हैं, जब गर्मियां होती हैं ना, अप्रैल मई या मई या जून के अंदर बोते हैं इसको, है ना, और ये गर्मी में तैयार हो जाती है। और महत्वपूर्ण एक मोटा अनाज इसको माना गया है, गौण अनाज माना गया है। क्या माना गया इसको? मोटा अनाज या गौण अनाज माना गया है। तो ये तो बातें हुई अपनी किसकी, अनाज की, खाद्य पदार्थों में अनाज की बात हुई। अब हम बात करेंगे दाल की।
ठीक है, दाल जो अपन भोजन में खाते हैं, दाल ये प्रोटीन के उत्तम स्रोत हैं। देखो बहुत इंपॉर्टेंट, यहीं से क्वेश्चन बन जाता है कि दाल में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, तो प्रोटीन होता है। जैसे अनाज में क्या था, कार्बोहाइड्रेट, अनाज में क्या था, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। दाल में क्या है, प्रोटीन होता है। दाल में क्या है, प्रोटीन, याद करना आपको। और ये कौन से कुल के पौधे हैं, जैसे दाल कौन से कुल के थी, ग्रेमिनी या पोएसी कुल की थी, तो ये लेग्यूमिनेसी कुल के पौधे हैं। कौन से कुल के हैं, लेग्यूमिनेसी कुल के पौधे। देखो लेग्यूमिनेसी कुल के पौधों की खास बात क्या होती है, दाल कुल बोल दो इसको, दाल कुल या लेग्यूमिनेसी कुल बोल दो। इनकी खास बात यह है, इनकी जड़ों में गांठें पाई जाती हैं और उन गांठों में राइजोबियम नाम का सहजीवी जीवाणु होता है, वो वायुमंडल से नाइट्रोजन को लेता है और पौधे को नाइट्रोजन की पूर्ति करता है। और जब पौधे को नाइट्रोजन प्रचुर मात्रा में मिल जाती है तो उसमें प्रोटीन बनना शुरू हो जाता है, ठीक है, इसीलिए दाल के अंदर प्रोटीन होता है। क्लियर, समझ में आ गया? याद रखना लेग्यूमिनेसी कुल है, ठीक। अब प्रमुख दाल जो अपने सिलेबस में देखो कौन कौन सी है, इसमें पांच दी गई है अपने सिलेबस में, पांच पौधों का नाम याद करेंगे। चना, चना है, चने से आप सभी परिचित हो। वैज्ञानिक नाम है साइसर एराइटिनम, ठीक है, क्या नाम है, साइसर एराइटिनम इसका नाम है। वनस्पति नाम बोल दीजिए, वैज्ञानिक नाम बोल दीजिए, एक ही बात है। रबी की फसल है, सर्दी में बो जाती है, इन दिनों बो रखी है, ठीक है। और इसके उत्पादन की दृष्टि से विश्व में भारत का पहला स्थान है, इसका भी पहला स्थान है, जैसे चावल का था वैसे ही चने का भी है पहला स्थान। इसे दालों का राजा कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, दालों का राजा किसे कहते हैं, चने को कहते हैं। लेकिन आपने केवल चना आंसर लिखा तो नंबर नहीं मिलेंगे, क्या लिखोगे, चने के आगे साइसर एराइटिनम, तब आपको पूरा एक नंबर मिलेगा, ठीक है। अब आपको सर दालों का राजा क्यों कहते हैं, क्योंकि दालों का राजा चने से बहुत सारे व्यंजन बनते हैं, बहुत सारी चीजें में काम आता है। चने के जो पाउडर होता है, चने को जो पीस लेते हैं, इसके बीजों को, चने के बीज ये हैं, इनको पीसते हैं तो पाउडर को अपन बेसन कहते हैं, ठीक है। जैसे दाल बनती है, इसे बेसन से अपने पकौड़िया वगैरह बना सकते हैं, या फिर बेसन के लड्डू बनते हैं, बहुत सारी मिठाइयाँ बनती हैं, बेसन की चक्की बनती है, ठीक है। तो इसलिए इसको दालों का राजा कहते हैं। और अगला है अरहर। अरहर दाल, ये दाल देखो इस प्रकार से अरहर की दाल होती है, आपने खाई भी होगी दाल। और मैं तो ये सलाह दूंगा कि दाल आपको भोजन में एक टाइम, सुबह या शाम को किसी भी एक टाइम दाल का भोजन करना चाहिए। तो अरहर जो उसका नाम है केजनस केजन, क्या नाम है, केजेनस केजन, देखो केजेनस केजन, ठीक है, नाम याद कर लीजिएगा इसका। और अगला जो है वो है मटर। मटर, मटर जो है उसका वैज्ञानिक नाम, वानस्पतिक नाम है पाइसम सेटाइवम। मटर भी दाल कुल में आता है, ग्रेमिनेसी कुल में, दाल में है ना, ठीक है। जो मटर हरी मटर या सूखी मटर जो अपन खाते हैं वो दाल कुल में आता है। अगला है मूंगफली। देखो मूंगफली आपको बहुत जरूरी जरूरी है याद करना, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका नाम है एरेकिस हाइपोजिया। क्यों है देखो मूंगफली, क्योंकि तेल वाले पौधों के अगर क्वेश्चन आते हैं कि किन्हीं दो तेल वाले पौधों के नाम लिखो या वैज्ञानिक नाम लिखो या वानस्पतिक नाम लिखो, है ना, तो आप मूंगफली भी कर सकते हो, क्योंकि मूंगफली से तेल निकलता है। मार्केट में आता है ना मूंगफली का तेल, मूंगफली का रिफाइंड ऑयल के नाम से आता है, तो ये मूंगफली का तेल है। और भारत विश्व में मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है, सबसे ज्यादा मूंगफली कहाँ होती है भारत में, पूरे विश्व की बात करें तब।
और अपने राजस्थान के अंदर जो मूंगफली प्रसिद्ध है वो बीकानेर के लूणकरणसर की है, ठीक है, अच्छी क्वालिटी की मूंगफली मानी जाती है। तो मूंगफली का नाम आपको दो जगह काम आ जाएगा, दाल के लिए और तेल के लिए, तो आप ये नाम बिल्कुल याद कर लीजिएगा। इसी प्रकार से सोयाबीन की बात हो रही है। देखो सोयाबीन जो है, दिख रहा है आपको डायग्राम के अंदर, ये दाल कुल के अंदर इस प्रकार से होता है सोयाबीन, ठीक है। इसका नाम है ग्लाइसिन मैक्स, ग्लाइसिन मैक्स नाम है। ये भी आपको बहुत जरूरी है याद करना, क्यों? क्योंकि यहां पर मैं एक बात बता दूं आपको, सोयाबीन का भी तेल निकलता है, सोयाबीन से दाल भी प्राप्त होती है और तेल भी निकलता है। सोयाबीन का तेल आता है ना, रिफाइंड ऑयल, सोयाबीन का ऑयल, तो सोयाबीन तेले पौधों के अंदर भी है और दाल वाले के अंदर भी है। अब एग्जाम में प्रश्न आ जाए कि किन्हीं दो तेल वाले पौधों के नाम लिखो, तो आप मूंगफली और सोयाबीन करके आ सकते हो, यानी कि इनके वैज्ञानिक नाम लिखने आपको, मूंगफली का अरेकिस हाइपोजिया, सोयाबीन का ग्लाइसिन मैक्स, ठीक है। और दाल के अंदर भी याद कर सकते हो आप इसको, वहां भी लिख सकते हो। और इसमें सर्वाधिक प्रोटीन पाई जाती है। देखो अपने दाल पड़ी चार, कौन कौन सी पहले पड़ी है, चना पड़ा है, अरहर पड़ा है, मटर पड़ा, मूंगफली पड़ा और पांचवा है सोयाबीन। तो सबसे ज्यादा प्रोटीन किसमें होती है? सोयाबीन में होती है। ये क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछा गया है कि सबसे ज्यादा प्रोटीन किसमें पाई जाती है? सोयाबीन में। कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं, वो दाल चना करके आते हैं क्योंकि चने को दालों का राजा कहते हैं, लेकिन इसमें सबसे ज्यादा प्रोटीन नहीं है। सबसे ज्यादा प्रोटीन किसमें है? सोयाबीन में होती है, ठीक है। अब ये देखो, ये सोयाबीन के बीज जो है इनको पीस करके इसका पाउडर से गोल गोल अपने इस प्रकार से सोयाबीन के वो है ना बनाई जाती हैं बूंदी टाइप की, और उनसे सब्जी बनती है सोयाबीन की, ठीक है। तो ये इसी से बनता है सोयाबीन। चलिए अब अपन देख लेते हैं तेल उत्पादक पौधे, ठीक है। अपने अनाज पढ़ लिया, फिर अपने दालें पढ़ ली, अब तीसरा अपन पढ़ेंगे तेल उत्पादक पौधे। तेल कौन कौन से पौधों से प्राप्त होता है? तो मैंने ऊपर अभी आपको बताया था तेल मूंगफली याद कर लीजिए, और दूसरा मूंगफली यानी कि अरेकिस हाइपोजिया, और दूसरा क्या था सोयाबीन ग्लाइसिन मैक्स, ठीक है। ये जटिल कार्बनिक यौगिक हैं जो कार्बोहाइड्रेट, एस्टर, एल्कोहल, एल्डिहाइड आदि के बने होते हैं। यानी कि पौधों से जो तेल प्राप्त होता है उस तेल के अंदर क्या क्या होता है? हाँ, हाइड्रोकार्बन, सॉरी क्या नाम इसका, हाइड्रोकार्बन, ठीक है, हाइड्रोकार्बन, और एस्टर होता है, एल्कोहल होता है, एल्डिहाइड होता है। अब देखो तेल को तीन कैटेगरी में बांटा गया है, ठीक है। तीन कैटेगरी कौन कौन सी है? एक तो खाने योग्य तेल जो अपन भोजन में तल करके खाते हैं, सब्जी है ना, या फिर कुछ फ्राई करके खाते हैं, तो खाने योग्य तेल जो है। मूंगफली का तेल, देखो मूंगफली का नाम अरेकिस हाइपोजिया। तिल का तेल, ठीक है, राजस्थान के अंदर तिल का तेल, तिल का उत्पादन बहुत होता है, तो तिल का तेल भी बहुत पौष्टिक होता है शरीर के लिए। और नारियल का तेल, दक्षिणी भारत में मुख्य रूप से नारियल का तेल ही लोग खाते हैं। अपन तो बालों में लगाने में काम लेते हैं नारियल का तेल, भोजन के रूप में खाते भी हैं उसको, ठीक है। और सोयाबीन का तेल अपने यहाँ इसका उत्पादन भी होता है, झालावाड़ में इधर है ना खूब होता है। और अलसी का तेल, अलसी जो है, ठीक है, अलसी ओमेगा फैटी एसिड का स्रोत है, इसके बीज भी खाने के काम में आते हैं अलसी का तेल। और सूरजमुखी का तेल, सूरजमुखी जिसमें बड़े बड़े फूल होते हैं ना, इस प्रकार से फूल बनते हैं सूरजमुखी में, देखा होगा आपने, पीले रंग का फूल होता है, बीच में बीज होते हैं काले रंग के, तो सूरजमुखी का तेल। ये सारे खाने योग्य तेल हैं। अब एग्जाम में आ जाए कि खाने योग्य तीन दो तेलों के नाम लिखो, तो मूंगफली का नाम अरेकिस हाइपोजिया कर देना, और आप यहाँ सोयाबीन भी कर सकते हो, सोयाबीन का तेल ग्लाइसिन मिक्स कर सकते हो।
दूसरे हैं अखाद्य तेल, जिनको खाने के योग्य नहीं है, जो काम अपने खा नहीं सकते, जैसे अरंडी का तेल। अरंडी अपने जालौर में, सिरोही में उधर खूब होता है अरंडी, ठीक है। तो अरंडी जो है इसके बीज से प्राप्त होता है और इसका उपयोग मुख्य रूप से जो अपनी फोटोकॉपी जो मशीन होती है, ठीक है, अरंडी का जो पाउडर है, चूर्ण है, बीज का पाउडर या चूर्ण या तेल, वो फोटोकॉपी मशीन के अंदर काम लिया जाता है। तारपीन का तेल, ठीक है, तारपीन का तेल का उपयोग मुख्य रूप से मोटर गाड़ियों के अंदर जो है अपने स्नेह के रूप में काम लेते हैं। अगले हैं सुगंधित तेल, जिसे सुगंधित यानी कि इत्र बनता है, इत्र यानी कि सेंट बोल दीजिए या परफ्यूम बोल दीजिए, ठीक है, वो बनता है। तो जैसे कपूर है और चंदन है, चंदन का पेड़ होता है, पौधे से प्राप्त होता है, ठीक है। और लौंग है, लौंग का तेल अपने मुख्य रूप से उसमें गंध भी होती है और जिसमें जिस व्यक्ति के जाड़ दांत में दर्द होता है उसको लौंग का तेल दिया जाता है। खस का तेल है, ये सारे सुगंधित तेल हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आज के इस वीडियो में हमने तीन चीजें पढ़ ली, एक तो अनाज, दूसरी दालें और तीसरे तेल। और अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे मसाले, ठीक है, कौन कौन से मसाले हैं, पेय पदार्थ जिसमें चाय और कॉफी है, और फिर पढ़ेंगे अपन सब्जियां, ठीक है, और एक पढ़ेंगे अपन फ्रूट, फल। ये इनकी जानकारी अपन लेंगे अगले वीडियो के अंदर। तो इस प्रकार से आज के इस वीडियो में हमने खाद्य पदार्थों के अंदर जो है तीन कौन कौन से, इनके बारे में अनाज, दाल और तेल, इनके बारे में पढ़ा। और कल अपन देखेंगे क्या मसाले, पेय पदार्थ, सब्जियां और फल, ये कल देख लेंगे, ठीक है। धन्यवाद।